केंदर सरकार पर सपा का हल्ला बोल राज्य सभा में कल पास हुए किसान कानून को लेकर आजसे समाजबादी पार्टी ने उत्तर प्रदेश के सभी जनपद मुख्यालों पर विरोत प्रदर्शन करते हुए केंदर सरकार के खिलाप जबरदस्त नारेबाजी की सपा विधायक और कारेकरताओं ने इसे काला कानून बताया है केंदर की भाजबा सरकार द्वारा किसानों के लिए लाए गए कानून पर कल से ही विपक्ष के तेवर तल्क भरे थे आज सुभा से ही संसद परिसर में विपक्ष के संसद हंगामा कर रहे हैं तो वहीं उत्तर प्रदेश में समाजवादी पायटी ने इस कानून के खिलाफ कमान संभाल ली है मुरादबाद में सुभा से ही सपा के विधायक और उनके कारेकरता सदर पैसिल के गेट पर जमा होने लगे थे ये सपाई एक जुलूस की शकल में वहां पहुँच रहे थे मुरादबाद देहाद से विधायक हाजी इक्राम कुरैशी एक बैल गाडी में सवार होकर पहुचे थे सपाई कारेकरताओं ने विरोध स्वरूफ मोटर साइकल भी बैल गाडी में रखी हुई थी ये कारेकरता भाजपा सरकारों के खिलाफ नारे बाजी करते हुए चल रहे थे तैसील गेट पहुचकर ये सभी जुलूस एक धरने में बदल गया जहां पर सपाविधायक हाजी इक्राम कुरैशी और अन्ने विधायकों ने माइक संभालते हुए केंडर की भाजपा सरकार पर जमकर हल्ला बुला सपा ने किसान कानून को काला कानून का नाम दिया है धरने के बाद सपाईयों ने एक ग्यापन भी सौपा वहीं कुंदर की से सपा विधायक हाजी रिजवान ने कहा कि मोदी सरकार नए कानून लाकर देश के लोगों के लि इतवार के दिन, संडे के दिन, छुट्टी के दिन, किसान विरोधी कानून पास कर दिया गया, बिल पास कर दिया गया, हम उसकी बिलकुल सक्त मदम्मत करते हैं, उतका विरोध करते हैं और समाजवादी पाइटी किसानों के लिए गरीबों के लिए मजदूरों के लिए सब के लिए सडकों पर उत्री है और उत्रती रहेगी आज देश को गुलाम बनाने के लिए हर चीज को प्राइबर सेक्टर में दे रहे हैं यह इनों ने बिजली भेज ली रेल भेज लिया हवाई सेवा भेज दी सुआश सेवा भेज दिया हर चीज को जो है यह द्योग पठ्यों को पल पे हम लोगों को एक टाइम क्वाने का जो है और यह दिखाना चाहते है कि आम एक टाइम का अगर आपको बोजन दे रहे हैं तो कि जाएगी 144 की अंतरगाद जो भी नियम और चर्टे थी उसके अनुपालन में ही लोगों ने यहां पर यह पाकी देखा जाएगा जैसे भी अगर कोई नियम तोड़े गया है तो फिर वो करवाई हुए कि अभी जो हमें ग्यापन मिले हैं उसमें इतने भी लोग हैं कत्र हुए हैं उससे ली गई हैं वाकी कितनी बीड है यह चीज असेस की जाएगी और आगे देख जाएगे क्या करवाई हैं